हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे जैन धर्म। प्रीवियस लेक्चर में हमने वैदिक सभ्यता के बारे में पढ़ा, ठीक है, जो कि आपको बढ़िया से समझ में आया होगा। तो इस वीडियो में हम टोटली जैन धर्म के बारे में बात करेंगे, यानी A to Z basic to advance मैं आपको बताऊंगा। एक भी क्वेश्चन आपका कंपटीशन के एग्जाम से बाहर नहीं जाने वाला है, ये मेरा वादा है आप लोगों से। तो आइए शुरुआत करते हैं पॉइंट नंबर फर्स्ट से। देखिए, सम्राट भरत के पिता ऋषभदेव जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रथम तीर्थंकर थे, ठीक है। तो प्रथम तीर्थंकर कौन थे? ऋषभदेव थे, जो कि कौन थे? सम्राट भरत के पिता थे। ऋषभदेव का उल्लेख ऋग्वेद में किया गया है। अरिष्टनेमी श्री कृष्ण का संबंधी का भी उल्लेख ऋग्वेद में किया गया है। ये भी पॉइंट आपको विशेष रूप से ध्यान देना, ठीक है। मैं थोड़ा तेज चल रहा हूँ इसलिए क्योंकि समय जो है बहुत ही मायने रखता है, ठीक है। तो कम समय में बढ़िया कंटेंट इस वीडियो बनाने का सिर्फ एक ही मकसद है मेरा। तो जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थंकर महावीर स्वामी थे। आप पॉइंटों पर ध्यान देंगे, एक एक जो वर्ड है उस पर आप फोकस करेंगे, ठीक है। देखिए, वास्तविक संस्थापक और चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थंकर कौन थे? महावीर स्वामी थे। यानी एक ही पॉइंट में आपका तीन चार क्वेश्चन निकल के आ जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व महावीर स्वामी का जन्म कुंडल ग्राम वैशाली में हुआ था। इनके पिता का नाम सिद्धार्थ और माता का नाम त्रिशला था, ठीक ना गाइस। नेक्स्ट अगर हम बात करें पॉइंट की, तो यहाँ पे महावीर स्वामी के पिता सिद्धार्थ जात्रिक क्षत्रियों के संघ के सरदार और माता त्रिशला लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी, ठीक है। ये पॉइंट आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट है, महावीर स्वामी का एक और नाम निगंठनाथ पुत्र था, ठीक है। इनका विवाह यशोदा नामक कन्या से हुआ था। इनकी पत्नी का क्या नाम था? यशोदा था, ठीक है। महावीर को बारह वर्ष के कठिन तपस्या के बाद जुम्ब्रिक ग्राम के निकट ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे संपूर्ण ज्ञान का बोध हुआ। इस समय इन, इस सॉरी यहाँ पे देखिए स्क्रॉल करके, इस समय से महावीर जिन, जिन का मतलब विजेता होता है, आर्यहत, आर्यत का मतलब पूज एवं निर्ग्रंथ का मतलब बंधनहीन कहलाए, ठीक है। जब इनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई तो ये विजेता यानी सॉरी यहाँ पे देखिए जिन, आर्हत और निर्ग्रंथ कहलाए, ठीक है। और इसका मतलब भी यहाँ पे ब्रैकेट में आपको लिखा दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, स्वामी महावीर के अपने स्वामी महावीर ने अपने शिष्यों को ग्यारह गणधरों में विभाजित कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, महावीर ने अपना उपदेश प्राकृत यानी अर्धमागधी भाषा में दिया था। किस भाषा में दिया था? अर्धमागधी भाषा में दिया था। महावीर स्वामी का प्रथम अनुयायी उनके पुत्री प्रियदर्शनी के पति जमाली थे, यानी जमाली जो थे इनके क्या थे? दामाद थे, ठीक है, जो कि इनके प्रथम अनुयायी थे। नेक्स्ट अगर हम क्वेश्चन पॉइंट की बात करें तो नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, महावीर स्वामी के दामाद जामाली जैन धर्म के प्रथम विद्रोह करके बहुरत बहुरतवाद नामक संप्रदाय स्थापित किया, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो दधिवाहन की पुत्री चंपा जैन धर्म के प्रथम महिला भिक्षुक थी। ये भी पॉइंट आपको विशेष रूप से ध्यान देना है, पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक ना। तो महावीर पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करते थे, ठीक है। जैन धर्म में यहाँ पे जैन धर्म में आत्मा को स्वीकार किया जाता था लेकिन ईश्वर को नहीं मान माना जाता था, ठीक है। तो जैन धर्म ने अपने आध्यात्मिक विचारों को सांख्य दर्शन से लिया है। किस दर्शन से लिया है? तो सांख्य दर्शन से लिया है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट की बात करें तो जैन धर्म में महावीर ने गृह गृहस्थों के लिए पांच अणुव्रत बनाए। सत्यवचन, अहिंसा, अस्तेय जिसको चोरी ना करना, अपरिग्रह जिसको सांसारिक वस्तुओं का त्याग एवं ब्रह्मचर्य। चंद्रगुप्त मौर्य, उदयन, कलिंग नरेश खारवेल, राष्ट्रकूट राजा अमोघवर्ष एवं चंदेल शासक जैन धर्म मानने वाले कुछ राजा थे। ये भी क्वेश्चन यहाँ से उठा के पूछ सकता है कि चंद्रगुप्त मौर्य जो था वो किस धर्म को मानता था। जो चंद्रगुप्त मौर्य था इसकी जब श्रवण वेला में, श्रवण गोल वेला में इसकी जब मृत्यु हो रही थी तो आखिरी समय में इसने जैन धर्म को अपना लिया था। ये अभी आपको आगे देखने को मिलेगा, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो चंदेल शासकों द्वारा खजुराहो में जैन मंदिरों का निर्माण करवाया गया। मौर्य उत्तर काल में मथुरा जैन धर्म का प्रसिद्ध केंद्र था। ये भी आपको आगे पढ़ने को मिलेगा, ठीक है। जिस प्रकार से हम आगे चलेंगे इतिहास में तो उस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। भद्रबाहु द्वारा रचित कल्पसूत्र में जैन तीर्थंकरों की जीवनी देखने को मिलती है, ठीक है। कालांतर में जैन धर्म दो संप्रदायों में विभाजित हो गया, दिगंबर एवं श्वेतांबर। तो दिगंबर का मतलब क्या यहाँ पे होता है, श्वेत वस्त्र धारण करने वाले, तथा दिगंबर का मतलब नग्न रहने वाले कहलाए, ठीक है। तो श्वेतांबर का मतलब जो श्वेत वस्त्र धारण करते थे उनको श्वेतांबर कहा गया, और जो नग्न वस्त्र, नग्न अवस्था में रहने लगे उनको दिगांबर कहने, कहने लगा, ठीक है। तो पुनर्जन्म के कर्म फल को समाप्त करने एवं वर्तमान जन्म के कर्म फल से बचने हेतु महावीर ने त्रिरत्न का सिद्धांत दिया। जैन धर्म के त्रिरत्न कौन कौन से हैं? सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक चरित्र, ठीक है। तो इसका मतलब समझ लीजिए, सम्यक ज्ञान का मतलब जैन धर्म के सिद्धांतों का ज्ञान ही सम्यक ज्ञान है। सम्यक दर्शन जैन तीर्थंकरों के उपदेशों में दृढ़ विश्वास ही सम्यक दर्शन है। सम्यक चरित्र प्राप्त ज्ञान को कार्य में पर, परिणत करना ही सम्यक चरित्र है, ठीक है। अब यहाँ पे हम कुछ बात करेंगे प्रमुख तीर्थंकर यानी प्रमुख जैन तीर्थंकर एवं उनके प्रतीक, ठीक है ना। तो यहाँ पे टोटली सबका दिया गया है, यानी चौबीस तीर्थंकर हुए तो चौबीस चौबीस के चौबीस तीर्थंकरों का दिया गया है। यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। मैं यहाँ पे सिर्फ दो तीन बताऊंगा जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहने वाला, आप यहाँ से नोट करके लिख सकते हैं क्योंकि टाइम हमको मैनेज करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए प्रथम तीर्थंकर जो थे ऋषभदेव थे, और दूसरे जो तीर्थंकर थे अजीतनाथ थे, और इनका देखिए जो प्रतीक था सांड था और हाथी था। और लास्ट में हम बात करेंगे तेईसवां और चौबीसवां। तो तेईसवां जो था पार्श्वनाथ थे, जिनका जो प्रतीक था सर्प था, और चौबीसवां और लास्ट जो अंतिम जो जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं महावीर स्वामी, वो हमारे चौबीसवें तीर्थंकर थे। इनका जो प्रतीक था सिंह था। एक बार आप इस पर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं पूरा नहीं बताऊंगा, ठीक ना। अब यहाँ पे हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो श्वेत, यहाँ पे देखिए श्वेतांबर संप्रदाय के अनुसार उन्नीसवें जैन जैन तीर्थंकर मल सॉरी मल्लीनाथ स्त्री थी। जो यहाँ पे देखिए उन्नीसवें तीर्थंकर यहाँ पे आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा, ये यहाँ पे देखिए जो मल्लीनाथ थी ये एक स्त्री थी, और किसके अनुसार ये सिद्ध होता है, वो श्वेतांबर संप्रदाय के अनुसार उन्नीसवें तीर्थंकर जो मल्लीनाथ स्त्री थी, ठीक ना। तो नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो काशी नरेश अश्वसेन के पुत्र पार्श्वनाथ जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर थे, अभी आपको यहाँ पे देखने को मिला था, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो पार्श्वनाथ का पार्श्वनाथ चार महाव्रतों का प्रतिपादन किया था, अहिंसा, सत्य, अपरिग्रह, अस्तेय, ठीक ना। तो यहाँ पे लास्ट पॉइंट की अगर हम बात करें तो पार्श्वनाथ के अनुयायियों को निग्रंथ कहा जाता है, ठीक ना। तो गाइस हमने यहाँ पे बात करी जैन धर्म की, नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे बौद्ध धर्म की, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंद, जय भारत।